ऐसा कहा जाता है कुदरत ने पूरी दुनिया में एक ही चेहरे के सात इंसानों को बनाया है। अक्सर तब तक हम इस तरह की बातों पर यकीन नहीं करते हैं जब तक हमें हूबहू एक जैसे दिखने वाले दो चेहरे नहीं मिल जाते। हम शक्ल तो लगभग हर किसी इस दुनिया में मौजूद है, लेकिन आज हम आपको दुनिया के कुछ ऐसे चुनिंदा चेहरों के हम शक्ल को दिखाएंगे जिन्हें देखकर आप बिल्कुल चौंक जाएंगे। और चौंकना जायज भी है, क्योंकि आज हम आपको जिन लोगों के हमशक्ल दिखाने जा रहे हैं वो कोई आम शख्स नहीं, बल्कि वे दुनिया के सबसे पॉपुलर स्पोर्ट्स में से एक क्रिकेट के दिग्गज हैं। पिछले कुछ दशकों में क्रिकेट दुनिया के कई देशों तक अपना पहुंच बना चुका है और अब इस खेल को दूसरे देशों में भी बड़ी तादाद पर पसंद किया जाने लगा है। भारत में तो क्रिकेट प्रेमी अपने पसंदीदा क्रिकेटर को किसी नेता अभिनेता से कम नहीं मानते। तो चलिए मिलते हैं अपने पसंदीदा cricketers के हम शक्लों से, जिन्होंने सिर्फ और सिर्फ अपने चेहरे की वजह से पूरी दुनिया में नाम कमाना शुरू कर दिया। तो सबसे पहले आप मिलिए बॉलीवुड के जाने माने अभिनेता चंकी पांडे से, जिन्होंने हाल ही में साहो फिल्म में अपने जबरदस्त अभिनय से दर्शकों का दिल जीत लिया। और अब आप देखिए पाकिस्तान के बेहतरीन cricketers में से एक वसीम अकरम को। अगर आप ध्यान से देखेंगे तो उनमें चंकी पांडे की झलक दिखेगी। वसीम अकरम पाकिस्तान के बाएं हाथ के तेज गेंदबाज रह चुके हैं, जिनका नाम इतिहास के सबसे बेहतरीन गेंदबाज के तौर पर लिया जाता है। फिलहाल इस वक्त वे I P L team Kolkata Knight Riders के गेंदबाजी कोच हैं। एक जैसे दिखने वाले इन दो चेहरों को देखकर क्या आप बता सकते हैं इन दोनों में से छोटा कौन है और बड़ा कौन? अब आपकी स्क्रीन पर जो दिख रहा है वो किसी इंट्रोडक्शन का मोहताज नहीं, क्योंकि ये शख्स है अश्लील फिल्मों का बादशाह जॉनी सिंस, जिनका चेहरा हूबहू ऑस्ट्रेलियाई क्रिकेटर क्रिस लीन के चेहरे से मिलता है। ऑस्ट्रेलियाई क्रिकेटर क्रिस लीन का चेहरा, हाइट, कलर और स्टाइल काफी हद तक adult film star Johnny Sins से मिलता जुलता है। अगर किसी वीडियो में जॉनी सिंस की जगह क्रिस लीन को खड़ा कर दिया जाए तो इन दोनों की पहचान करना हर किसी के लिए मुश्किल हो जाएगा। फिलहाल आपसे सवाल है कि आप बता सकते हैं पोर्न स्टार जॉनी सिंस किस देश के नागरिक हैं? अब मिलिए श्रीलंका के सबसे बेहतरीन गेंदबाज में से एक लसित मलिंगा के हमशक्ल से। लसित मलिंगा को देखकर हर किसी को नत्था की याद आ जाती है। मेरा मतलब है बॉलीवुड एक्टर ओमकार दास की, जो पीपली लाइव में नत्था की भूमिका में नजर आए थे। इन दोनों का चेहरा एक दूसरे से इतना मिलता है कि ओमकार दास श्रीलंका में भी अपने चेहरे की वजह से बहुत पॉपुलर हो गए हैं। वहीं मलिंगा श्रीलंका के तेज गेंदबाज है, जिन्हें यॉर्कर गेंद फेंकने में महारत हासिल है। वो दो हज़ार चौदह में श्रीलंका की टी ट्वेंटी टीम के कप्तान भी रह चुके हैं, जिसने I C C T twenty world cup जीता था। लसित मलिंगा विश्व के एकमात्र ऐसे गेंदबाज है जिन्होंने दो बार विश्व कप में और तीन बार ओ डी आई में हैट्रिक ली है। अब बारी है दुनिया के सबसे तेज गेंदबाज में से एक ईशांत शर्मा के हम शक्ल से मिलने की। तेज भारतीय गेंदबाज ईशांत शर्मा अगर आपको कभी फुटबॉल विश्व कप खेलते नजर आ जाएं तो आप धोखा मत खाना, क्योंकि इंटरनेशनल फुटबॉलर ब्रायन रुइज बिल्कुल उनकी तरह दिखते हैं।
ईशांत शर्मा भारतीय तेज गेंदबाज है जो अपनी लहराती जुल्फों के लिए जाने जाते हैं। वो सबसे लंबे कद के भारतीय गेंदबाज है जिन्होंने तिरपन टेस्ट मैचों में एक सौ पचास विकेट लिए हैं। ब्रायन रुइज प्रोफेशनल फुटबॉलर हैं जो फुल हैम इंग्लिश क्लब के लिए खेलते हैं और कोस्टारिका के कप्तान हैं। लेकिन बात अगर इन दोनों की शक्लों की करें तो दोनों जुड़वा भाई लगते हैं। फिलहाल आपसे एक सवाल है, क्या आप बता सकते हैं ईशांत शर्मा I P L की किस टीम के लिए खेलते हैं? हम शक्ल की दुनिया में अब आगे बढ़ते हैं। क्रिकेट के भगवान कहे जाने वाले सचिन तेंदुलकर को क्रिकेट की दुनिया में अपने जैसा भला ही कोई ना मिला हो, लेकिन असल जिंदगी में सचिन तेंदुलकर को बिल्कुल अपने जैसा दिखने वाला एक शख्स मिल चुका है। सचिन तेंदुलकर के हमशक्ल बलवीर सिंह एकदम सचिन की तरह दिखते हैं। बलवीर का कद, उनका स्टाइल सब सचिन की तरह है। उन्होंने सचिन के साथ काम भी किया हुआ है और उनका शक्ल एक दूसरे से इतना अधिक मिलता है कि कई बार बलवीर सचिन बनकर टीवी पर भी आ चुके हैं। बलवीर क्रिकेट तो नहीं खेलते, लेकिन सचिन का हमशक्ल होने की वजह से उन्हें शोहरत मिल रही है। लुधियाना के रहने वाले बलवीर सचिन से पहली बार उन्नीस सौ निन्यानवे में मुंबई के वानखेड़े स्टेडियम में मिले थे। बलवीर पेशे से एक गायक हैं और ढेरों प्रोग्राम भी करते हैं। आगे बढ़ने से पहले आपसे एक और सवाल है, सचिन तेंदुलकर की पत्नी डॉक्टर है या इंजीनियर? अब आप मिलिए भारतीय इतिहास के सबसे विस्फोटक बल्लेबाज वीरेंद्र सहवाग के हमशक्ल से। वीरेंद्र सहवाग को दुनिया उनकी धुआंधार आतिशी पारियों के लिए जानती है। वीरेंद्र सहवाग के प्रशंसक तो पूरी दुनिया में फैले हुए हैं, लेकिन उनको पसंद करने वालों में से एक फैन जीवन शर्मा बिल्कुल उन्हीं की तरह दिखते हैं। जीवन शर्मा महाराष्ट्र के रहने वाले हैं और उनकी शक्ल वीरेंद्र सहवाग से इतनी अधिक मिलती है कि आपके लिए बताना मुश्किल हो जाएगा कि इन दोनों में से असली वीरेंद्र सहवाग कौन से हैं। अब हम आपको जो चेहरा दिखाने जा रहे हैं उस चेहरे को आपने इससे पहले जरूर ही देखा होगा, क्योंकि ये हमशक्ल है भारतीय टीम के गब्बर कहे जाने वाले शिखर धवन का। शिखर धवन को अपनी मूंछ और अपनी फंकी हेयर स्टाइल के लिए जाना जाता है और अब इन्हीं की तरह मूंछ और फंकी हेयर स्टाइल वाला व्यक्ति मिल गया है जो कन्नड़ फिल्मों में टेक्नीशियन के तौर पर काम करता है। इन दोनों का चेहरा हंड्रेड परसेंट एक दूसरे से मिलता है। फर्क सिर्फ इतना है, शिखर धवन थोड़े मॉडर्न दिखते हैं और उनका हमशक्ल बहुत ही सामान्य है। शिखर धवन का हमशक्ल तब और भी चर्चा में आ गया जब वीरेंद्र सहवाग ने इसकी फोटो पोस्ट करके शिखर धवन को जन्मदिन की शुभकामनाएं दी थी। अब बारी है भारतीय क्रिकेट के कप्तान virat kohli के हमशक्ल से मिलने की। मैदान पर गर्मजोशी के साथ खेलने वाले क्रिकेटर virat kohli के एक दो नहीं बल्कि कई सारे हमशक्ल हैं। सबसे पहले हमारे पड़ोसी देश पाकिस्तान के बेहतरीन बल्लेबाज अहमद शहजाद, जो काफी हद तक भारतीय कप्तान विराट जैसे दिखते हैं। पिछले दिनों सोशल मीडिया पर दोनों के एक जैसे दिखने की बात की जबरदस्त चर्चा हुई। वहीं दूसरी तरफ तुर्की का एक अभिनेता की शक्ल virat kohli से काफी मिलती है, जिनका नाम कैविटस टेंगिनर है। इस अभिनेता ने मशहूर वेब सीरीज डिरिलिस अर्टुगरुल में अहम भूमिका निभाई। इस वेब सीरीज में ऑटोमन साम्राज्य को दिखाया गया है। virat kohli का एक और डुप्लीकेट इंटरनेट पर उपलब्ध है जिसका नाम है गौरव अरोड़ा। ये शख्स कभी टिकटॉक स्टार रह चुका है, लेकिन भारत में इस ऐप के बैन होने के बाद वो इंस्टाग्राम पर काफी एक्टिव हो गया। virat kohli से चेहरा मिलने की वजह से गौरव के करीब सत्तर हजार से ज्यादा फॉलोअर्स हो गए हैं।
भारतीय टीम के तेज गेंदबाज जसप्रीत बुमराह के भी एक हमशक्ल की फोटो हाल ही में खूब वायरल हुई। जसप्रीत बुमराह का ये हमशक्ल भारत में नहीं बल्कि पाकिस्तान में देखा गया था, जो पाकिस्तान टीम के मैच को देखने के लिए स्टेडियम में मौजूद था। जसप्रीत बुमराह के इस हमशक्ल का चेहरा जसप्रीत से इतना अधिक मिलता है कि अगर दोनों को एक साथ खड़ा कर दिया जाए तो आपके लिए असली और नकली का चुनाव करना कठिन हो जाएगा। अगर पिटबुल के किसी गाने में दक्षिणी अफ्रीकी क्रिकेटर हर्शल गिब्स डांस करते हुए दिख जाए तो शायद दुनिया का कोई शख्स होगा जो उन्हें पिटबुल नहीं समझेगा। हर्शल गिब्स और पिटबुल का शक्ल एक दूसरे से काफी हद तक मिलता है। हर्शल गिब्स दक्षिणी अफ्रीकी क्रिकेटर है जो आतिशी बल्लेबाजी के लिए जाने जाते हैं। गिब्स पूरी दुनिया के एकमात्र क्रिकेटर हैं जो किसी भी मैच से पहले नेट पर अभ्यास नहीं करते थे। गिब्स ने दो हज़ार सात में क्रिकेट विश्व कप में नीदरलैंड के खिलाफ एक ओवर में छह छक्के लगाए थे और ऐसा कारनामा करने वाले वो पहले खिलाड़ी बने। क्या आप बता सकते हैं हर्शल गिब्स के अलावा एक ओवर में छह छक्के और किन किन खिलाड़ियों ने मारे हैं? सही जवाब देने के लिए कमेंट में बता देना। ऑस्ट्रेलिया के स्टार क्रिकेटर डेविड वार्नर ने एक ईंट भट्टे में काम करने वाले मजदूर की फोटो शेयर की और उस पोस्ट में वार्नर ने लिखा कि बहुत से लोग इस तस्वीर में टैग करके मुझसे पूछते हैं क्या ये आप ही हैं। अब बिल्कुल डेविड वार्नर जैसे दिखने वाले इस शख्स को देखकर आपको क्या लगता है, क्या ये डेविड वार्नर ही हैं या फिर उनके जैसे दिखने वाला कोई हमशक्ल? अगर आप क्रिकेट के प्रशंसक हैं तो डेल स्टेन को तो आप जानते ही होंगे। डेल को देखने पर आपको जेम्स बॉन्ड की याद आएगी। दरअसल डेल की शक्ल बिल्कुल डेनियल क्रैग से मिलती है, जो हॉलीवुड के जाने माने अभिनेता हैं और आजकल जेम्स बॉन्ड की भूमिका में नजर आते हैं। तो दोस्तों, अब तो आप मान गए होंगे कुदरत ने इस पृथ्वी पर एक जैसे दिखने वाले कम से कम सात इंसानों को बनाया है। कभी चंकी पांडे का चेहरा पाकिस्तानी क्रिकेटर वसीम अकरम से मिलता है, तो कभी हॉलीवुड एक्टर विन डीजल का चेहरा उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के चेहरे से मिल जाता है। दरअसल इस पृथ्वी पर इतनी अधिक जनसंख्या हो गई है कि कुदरत के लिए भी अलग अलग चेहरे बनाना एक चैलेंज हो गया है। तो दोस्तों, ये वीडियो आपको कैसी लगी? क्या आपने कभी किसी हमशक्ल को देखा है? आप अपनी राय कमेंट में देना। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन करना बिल्कुल मत भूलना, क्योंकि हम आपके लिए ऐसे इंटरेस्टिंग जानकारियां लाते रहते हैं। Thank you.